Welcome student तो यहाँ पे हमारे पास हेलो अल्केन हेलो अरेन्स के क्लास ट्वेल्व का NCERT Exemplar के अंदर का क्वेश्चन है। क्वेश्चन देखो how can you obtain iodoethane from ethanol when no other iodine containing reagent except NaI is available in laboratory. तो देखो यहाँ पे हमें iodoethane को बनाना है इथेनॉल से, और यहाँ पे आयोडीन का जो यहाँ पे रिएजेंट है वो यहाँ पे NaI छोड़ के कोई आयोडीन का रिएजेंट लैब के अंदर अवेलेबल नहीं है। तो आप इस रिएक्शन को कैसे कंप्लीट करेंगे? चलो अभी यहाँ पे हम पहले तो ये स्टेटमेंट को हम रिएक्शन के थ्रू यहाँ पे लिखेंगे। देखो अभी यहाँ पे इथेनॉल जो है इससे हम यहाँ पे हम iodoethane जो है यहाँ पे देखो डायरेक्ट बनाने के लिए यहाँ पे थोड़ा सा मुश्किल है, तो इसको हम दो या दो से ज़्यादा स्टेप के अंदर कैसे बन सकता है वो देखेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे डायरेक्ट कोई यहाँ पे आयोडीन बनाने की मेथड नहीं है, बेस्ट मेथड नहीं है वो। बाकी की यहाँ पे हम जो जैसे कि यहाँ पे क्लोराइड बनाने की डायरेक्ट मेथड है, ब्रोमाइड बनाने की डायरेक्ट मेथड है, वैसे आयोडाइड बनाने की यहाँ पे जो है डायरेक्ट मेथड है, बट यहाँ पे आयोडीन का जो कंपोजिशन है यहाँ पे हमारे पास NaI, और इससे यहाँ पे हम डायरेक्ट NaI डाल के हम आयोडाइड नहीं बना सकते। तो HI यहाँ पे हम डालेंगे तो उस केस में हम आयोडाइड बना सकते हैं, बट यहाँ पे हमारे पास आयोडाइड का कोई कंपाउंड नहीं है, इसलिए यहाँ पे हम करेंगे अल्कोहल को सीधा कन्वर्ट करेंगे अल्किल हलाइड के अंदर कन्वर्ट करेंगे। तो अल्किल हलाइड यहाँ पे कन्वर्ट करेंगे तो यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट अल्किल हलाइड यहाँ पे कौन कौन से यहाँ पे बनेंगे, अल्किल क्लोराइड। तो अल्किल क्लोराइड जो है देखो यहाँ पे SOCl2 यहाँ पे पिरिडीन के प्रेजेंस में डालेंगे, यहाँ पे देखो थाइनाइल क्लोराइड। तो यहाँ पे आपको CH3 CH2Cl this is the best method to prepare आपका इथिल क्लोराइड। इथिल क्लोराइड बनाने की बेस्ट मेथड है। और भी यहाँ पे हम ब्रोमाइड भी बना सकते हैं। देखो दूसरी ब्रोमाइड बना, बनाने की यहाँ पे red phosphorus Br2 डालेंगे तो इथिल ब्रोमाइड बनाएंगे। तो क्लोराइड ब्रोमाइड यहाँ पे बनने वाली यहाँ पे कोई भी रिएक्शन लिख सकते हैं। हमने दो reaction PCl3 PCl5 यहाँ पे ये भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमने ये दो रिएक्शन लिखी, इनमें से कोई भी एक कंप्लीट करना है। तो अभी यहाँ पे एक बार ये अल्किल हलाइड क्लोराइड हो या ब्रोमाइड एक बार बन गया तो यहाँ पे आगे वाली रिएक्शन देखो, देखो एक बार यहाँ पे ये बन गया अल्किल ब्रोमाइड क्लोराइड, यहाँ पे हैलोजन एक्सचेंज रिएक्शन यहाँ पे यूज करेंगे, फिंकलस्टीन रिएक्शन। तो Finkelstein reaction is for only iodide formation की बेस्ट मेथड है यहाँ पे देखो। तो अल्किल आयोडाइड यहाँ पे जो बनेगा वो अल्किल क्लोराइड या ब्रोमाइड से बनेगा। तो चलो यहाँ पे रिएक्शन समझते हैं। देखो यहाँ पे ड्राई एसीटोन के अंदर NaI यहाँ पे हमने लिया हुआ है, ड्राई एसीटोन एक सॉल्वेंट का काम है। तो इथिल क्लोराइड का यहाँ पे यह देखो हैलोजन जो है Cl minus गया, उसके बदले में यहाँ पे I minus आया, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन यहाँ पे कंप्लीट हो गया। देखो देखो this is the nucleophilic substitution reaction, halogen exchange हो रहा है, इथिल आयोडाइड यहाँ पे बन गया है। तो इथिल आयोडाइड का आईयूपीसी नेम यहाँ पे हम बोलेंगे iodoethane, तो this is the iodoethane. तो ये बन गया देखो। तो ये दो स्टेप के अंदर इसको हमें कंप्लीट करना पड़ेगा। यहाँ पे आप इथिल क्लोराइड के बदले में इथिल ब्रोमाइड भी ले सकते हैं, फिर यहाँ पे रिएक्शन हो जाएगा। क्लोरीन ब्रोमीन यहाँ पे आप ले सकते हैं, क्लोराइड ब्रोमाइड यहाँ पे कुछ भी ले सकते हैं। तो this is the method to prepare ethyl iodide. तो NaI यहाँ पे हमने यूज़ किया है, तो देख सकते हैं दो स्टेप के अंदर रिएक्शन कंप्लीट हुआ। I understand explanation, thank you.